ITI Technical Master Channel पर एक वार्पुन नहीं, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के क्लास में हम लोग कुलिंग सिस्टम की चर्चा करेंगे इन्जन में कुलिंग सिस्टम का प्रियोग किसलिए किया जाता है कुलिंग सिस्टम क्या होता है कुलिंग सिस्टम कितने प्रकार का होता है इन सभी बातों का चर्चा मैं इस वीडियो के माजम से आपके पास systematic बे में as per syllabus पहुंचाने का प्रयास करूँगा तो आएए शुरू करते हैं सबसे पहले कुलिंग सिस्टम क्या होता है कुलिंग सिस्टम कहने का ताथपर्च यहाँ पे engine के अंदर यानि कि ICE internal combustion engine के अंदर कितने प्रकार का कुलिंग सिस्टम परयोग किया जाता है modern engine में या पुराने engine में दोनों भी प्रकार के engine में आज तक जितने भी प्रकार के कुलिंग सिस्टम हैं उन सभी के बारे में हम लोग बारी बारी से चर्चा करेंगे सबस्थ पहले वाटीज कुलिंग सिस्टम first question से वाटीज कुलिंग सिस्टम सीधा जवाब जना है वैसा सिस्टम जिसके द्वारा engine के चलने से जो तापमान उत्पन होता है और उस तापमान के द्वारा जो गर्मी या एक्सपेंशन या बैड इफेक्ट इंजन में होता है उस इफेक्ट को कम करने के लिए उस तापमान को नियंतरित करने के लिए जिस सिस्टम का प्रयोग किया जाता है उसे कुलिंग सिस्टम कहते है यानि नियंत्रित करने का तात्पर्ज है इंजन वर्किंग टंप्रेचर पर रहे यानि कि इंजन थंड़ा भी नचले और ओवर हीट भी नचले इसको हम लोग नियंत्रित करना कहते हैं यानि कि इंजन अपने वर्किंग टंप्रेचर पर चले इसलिए वर्किंग टंप्रेचर पर engine अपना maximum power output देता है ठीक है यानि कि maximum जो fuel है efficiency हम लोग working temperature पर ले सकते हैं ठीक है तो समझ गए what is cooling system cooling system क्या है cooling system की क्या हो सकता है engine को engine के तापमान को नियंत्रित करने के लिए ठीक है इसके बाद है types of cooling system types of cooling system यानि कि cooling system कितने प्रकार का होता है तो साधारन्त हम लोग कहेंगे cooling system जो engine पर होता है दो प्रकार का होता है ठीक है रावरी divided into two parts फर्स्ट एयर कुलिंग सिस्टम सेकेंड वाटर कुलिंग सिस्टम ठीक है एयर कुलिंग सिस्टम किसे कह जाता है या single cylinder या छोटे engine में प्रयोग किया जाता है जैसे कि बाइक बगरह के engine में देख्या होंगे जहांपे cooling agent के रूप में बाइमंडर ये air का प्रयोग किया जाता है या किसी किसी aesthetic single cylinder engine में blower के द्वारा भी engine के गरम होने वाले भाग जैसे कि cylinder head हो गया, cylinder block हो गया, इन सभी भागों में fins बना रहता है generally copper का, copper का आप देखेंगे उभरा हुआ fins बना होगा, आगे की तरफ taper और उस taper भाग पे बाइमंडर ये air को blow किया जाता है या engine के चलने के दोरान बाइमंडर ये हवा उससे टकराती है हवा के टकराने से उस fins की गर्मी को लेकर के हवा अबजर्ब कर लेता है और बाइमंडर में उसको छोड़ देता है इस तरह से continuous system कर्च करते रहता है तो इस परकार से अगर engine को ठंडा किया जाए तो उसको हम लोग air cooling system के नाम से जानते हैं अब second water cooling system क्या है water cooling system यानि कि जिसमे cooling agent के रूप में पानी का प्रियूप या जाता हो उसे water cooling system कहते हैं नॉर्मली बड़े इंजनों में या aesthetic इंजनों में diesel इंजनों में water cooling system का ही प्रियूप क्या जाता है इसमें मुख रूप से water pump है, radiator है, fan है, fan belt है और उसका complete system engine से होते हुए piping करते हुए thermostat है इस तरह से complete system बनाया रहता है और उसके द्वारा engine को ठंडा किया जाता है engine के तापमान को प्रभावी रूप से नियंतरित किया जाता है, उस system को हम लोग water cooling system के नाम से जानते हैं ठीक है, अब हम लोग देखते हैं water cooling system को further तीन भाग में divide किया गया है ठीक है, इसको water cooling system को पुना हम लोग तीन भाग में बाटेंगे ठीक है, first है thermosyphon thermosyphon system second यह हो गया भी impeller impeller thermosyphon system और third हो गया pump circulation system pump circulation system ठीक है, याद रखेगा water cooling system पुना तीन भाग में बाटा गया थर्मosyphon system, impeller thermosyphon system और pump circulation system ठीक है pump circulation system को पुना हम लोग दो भाग में बाटते हैं इसको pump circulation system को इसको किस बाग में बाटा गया, first ordinary system ordinary cooling system, ordinary cooling system or second pressurized cooling system प्रस्राइल्ट पुलिंग सिस्टम ठीक है याद रखिए पहले एर पुलिंग सिस्टम वाटर पुलिंग सिस्टम वाटर पुलिंग सिस्टम को पुना तीन भाव में बाटा गया ABC थर्मो साइफन सिस्टम इंपैलर थर्मो साइफन सिस्टम पॉना पॉन्प सर्कुलेशन सिस्टम को दो भागन बाटा गया ओर्डिनरी कुलिंग सिस्टम और प्रिसराइस्ट कुलिंग सिस्टम अब हम लग समझते हैं थर्मो साइफन सिस्टम क्या होता है थर्मो साइफन सिस्टम कहने का तातपर्द है यह old age में पुराने जमाने के इंजनों में जब इंजन low speed होते थे कम आर्पियम पे चलते थे तो बड़ा साथ आपका radiator का इंज किया जाता था और radiator की height बस्तुतर इंजन के height से अधिक रहती थी जादा water content रहता था पानी उसमें डालने के बाद इंजन के cylinder head, cylinder block से उसके height से उपर तक पानी भरा हुआ होता है ठीकर इंजन जब चलता है तो चलने से जब गर्मी होती है गर्मी में संभाहन विधी के द्वारा यानि कि गरम पानी नीचे से उपर की तरफ चला जाता हलका होने के कारण ठीक उसी प्रकार स्वतह ही संभाहन विधी के द्वारा conduction method के माध्यम से heat गरम पानी नीचे से उपर चला जाता हो और इस तरह से circulate होकर के engine को जब ठंडा किया जाता है यानि कि सिर्फ और सिर्फ radiator का प्रयोग किया जाए उस system को आप thermosyphone system के नाम से जानते हैं ठीक है? impeller thermosyphone system second प्रकार हुआ impeller thermosyphone system impeller thermosyphone system में thermosyphone system के तरह ही radiator का प्रयोग किया जाता है लेकिन उसके साथ एक fan का प्रयोग ताकि हवा को radiator के माध्यम से खिच सके इस विधी से पानी जल्दी ठंडा हो जाता है और उस पानी से पुनह engine की अंदर उसको circulate करके engine को ठंडा किया जा सके यानि की एक पंखा जड़ जड़ गया पंखा और radiator तग उसको हम लोग impeller thermosyphone system के नाम से जानते हैं और थर्ड बन हो गया pump circulation system, pump circulation system का प्रयोग आजकल के सभी modern इंजिनों में किया जाता है ठीक है अब pump circulation system भी दो तरह का होता है pump circulation system में हो गया ordinary system यानि की एक water pump रखेंगे water pump को फैन बेल से देखेंगे जनरी ड्राइब देते हुए और radiator के lower tank से पानी को खीच करके इंजिन में सभी भाग, cylinder head, cylinder block, cylinder block, cylinder head से होते हुए पुना फिर आपका thermostat unit में जाएगा, housing में जाएगा और वहाँ से पुना radiator के upper tank में चला जाएगा इस तरह से एक system बनता है इसका वीडियो एक live cooling system के बारे में मैंने वीडियो पहले पूर में बनाया हुआ है आप वहाँ पे देख सकते हैं, समझ सकते हैं radiator क्या होता है, thermostat क्या होता है और engine में पानी कैसे separate करता है उसके बारे में detail से बताया गया है और आगे भी जब practical के माध्यम से संभव होगा मैं बताऊंगा ठीक है? फिलहाल इतना आप याद रखिए कि जिसमें pressure cap का प्रेव होता हो, यानि कि system के अंदर pressure के साथ cooling किया जाता हो यानि कि cooling element जो water है, system में pressure के साथ रहता हो जनरली धाई kg पर cm2 का pressure system में जनरेट किया जाता है pump के माध्यम से और reservoir tank का प्रेव किया जाता है, आजकल जितने भी है engine उसमें reservoir tank या expansion tank का प्रेव किया जाता हो radiator के साथ, वैसे engine को हम लोग कहेंगे pressurized cooling system, pump circulation system है लेकिन pressure के साथ pump का circulation हो रहा है सिस्टम के अंदर पाने का pressure developed किया हुआ है, अतर उसको हम लोग pressurized cooling system के नाम से जानते हैं, ठीक है? आप समझ गया होंगे cooling system कितने प्रकार का होता है सबसे पहले air cool और water cool, water cool को पुनह तीन भाव में बाटे, thermosiphon, impeller thermosiphon, pump circulation system और pump circulation system को पुनह दो भाव में बाटेंगे, ordinary cooling system और pressurized cooling system ठीक है? अगर आपको यह video अच्छा लगा हो, तो आप इसे like करें, share करें, तथा channel को subscribe कर लें, ताकि आपको authentic video मिलता रहे थैंक यू बेरी मुट्स